नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ class12th के PAINTING SUBJECT के स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों, अब से पहले हमने पढ़ा है बंगाल शैली, उसके कलाकार और उनकी पेंटिंग्स के बारे में। आज की वीडियो होने वाली है भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में भारतीय कलाकारों का योगदान। दोस्तों, आपने अब से पहले स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में, क्रांतिकारियों के बारे में जरूर पढ़ा होगा, लेकिन भारतीय कलाकारों ने इस स्वतंत्रता संघर्ष में किस प्रकार अपना योगदान दिया उसको पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में। तो दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं। यहाँ पर कलाकारों से मतलब है चित्रकार, मूर्तिकार, छापाकार, यहाँ तक कि लेखक, जो जिनको लिखा, लेखन की कला जिनकी उत्तम होती है, उन कलाकारों ने किस प्रकार योगदान दिया स्वतंत्रता संघर्ष में। तो 1857 में अपनी स्वतंत्रता के लिए भारतीयों द्वारा किया गया पहला प्रयास ब्रिटिश सरकार को दमन चक्र के चलते कुचल दिया गया। इस चीज को हमने इससे पहले पढ़ा है कि किस तरह से ब्रिटिश सरकार ने 1857 के विद्रोह को कुचल दिया गया था। लेकिन इसके बाद भारतीय परंपराएं, कला व संस्कृति से संबंधित प्राचीन ज्ञान की श्रेष्ठता को ब्रिटिश दुष्प्रचारकों के प्रयास से हेय दृष्टि से देखा जाने लगा। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको हेय दृष्टि मतलब, आ, छोटी नज़र से, है ना, या फिर नीची नज़रों से देखा जाने लगा। ब्रिटिश सभ्यता ज्ञान व जीवन शैली को श्रेष्ठ बताया जाने लगा। मतलब कहा क्या गया कि जो अंग्रेजी सभ्यता है, ब्रिटिश सभ्यता है, वही जीवन जीने का श्रेष्ठ तरीका है। अंग्रेजी पढ़े लिखे बहुत से भारतीय युवा जो थे उनके इस दुष्प्रचार से सहमत भी हो गए, लेकिन भारतीयों की बहुत बड़ी संख्या ऐसी थी जिसमें जाने माने विद्वान और विचारक शामिल थे। ब्रिटिश शासकों द्वारा किए जा रहे इस दुष्प्रचार के विरुद्ध वे न केवल खड़े हुए, अपितु उन्होंने प्राचीन भारतीय सभ्यता, ज्ञान व संस्कृति व कलाओं पर जो उनको गर्व था उसको भी उन्होंने एक तरह से वापस से उभारने का प्रयास किया, जन जन तक पहुंचाने का प्रयास किया। उनमें से कुछ लोगों ने 19वीं शताब्दी के अंतिम दो दशकों में कुछ ऐसे संगठन बनाए जो इन ब्रिटिश दुष्प्रचारकों को झटका दे सकें या इनका अंत कर सकें। और कौन से ब्रिटिश दुष्प्रचार की बात हो रही है यहाँ पर? यही कि ब्रिटिश सभ्यता अच्छी है, ब्रिटिश ज्ञान अच्छा है, या उनका जीवन जीने का तरीका, उनकी जीवन शैली अच्छी है। इसी चीज को तोड़ना था किनके द्वारा?
कुछ ज्ञानी लोगों का, कुछ विचारकों का, कुछ विद्वान लोगों का, जो कि भारतीय सभ्यता से संबंधित थे। इस तरह की पहल बंगाल प्रांत में कलकत्ता से हुई, जो कि हम पढ़ते आ रहे हैं पिछले दो चैप्टर में, जो कि तत्कालीन भारत में, तत्कालीन मतलब उस समय के भारत में नव ज्ञान का केंद्र माना जाता था। क्या माना जाता था? बंगाल प्रांत का कलकत्ता। और ये कौन सी जगह है? वही शांति निकेतन, वही विश्व भारती, वही कला भवन जिसकी नींव रविंद्रनाथ टैगोर ने रखी और जिसको आगे अवनींद्रनाथ टैगोर ने बढ़ाया। यहाँ पर सांस्कृतिक, सामाजिक व राजनीतिक संगठनों का गठन होना आरंभ। साथ ही गुप्त रूप से कार्यरत कई क्रांतिकारी व आंदोलनकारी संगठन भी अपनी नींव मजबूत करने में लगे हुए थे। इसी के चलते अठारह ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई और वो स्थापना करी रिटायर्ड ब्रिटिश अफसर ए ओ ह्यूम ने। और किस लिए की? जिससे कि ब्रिटिश विरोधी विचारधारा को आराम या पूर्ण आराम, विराम दिया जा सके। और इसका पहला अधिवेशन हुआ दिसंबर में अठारह में और इसकी अध्यक्षता की व्योमेश चंद्र बनर्जी ने और ये हुआ था मुंबई में। इस संगठन ने धीरे-धीरे ही सही, लेकिन भारतीयों पर हो रहे अत्याचारों व भारत विरोधी ब्रिटिश नीतियों के विरुद्ध आवाज़ उठानी आरंभ कर दी। बहुत से लेखकों, उपन्यासकारों व काव्य रचनाकारों ने अपनी कहानी, आप देखो दोस्तों ये क्या हो रही है, कलाकारों का योगदान हमें इस लाइन से दिख रहा है। किसमें? भारतीय राष्ट्रीय स्वतंत्रता संघर्ष में। किस तरह से लेखकों ने, उपन्यासकारों ने, काव्य रचनाकारों ने अपनी कहानियों के माध्यम से, उपन्यासों के माध्यम से देश गीतों व तरानों की रचना की, जिनका प्रभाव क्रांतिकारियों पर ही नहीं हुआ अपितु देश की आम जनता पर भी हुआ। प्रसिद्ध बांग्ला उपन्यासकार बंकिम चंद्र चटर्जी का प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ इस कड़ी में मील का पत्थर साबित हुआ। वंदे मातरम गीत इसी उपन्यास में दिया गया है। वंदे मातरम जो कि हमारा राष्ट्रगीत है, जिसके लेखक हैं बंकिम चंद्र चटर्जी, इन्होंने इस गीत को अपने उपन्यास आनंद मठ में लिखा है। और वंदे मातरम गीत ने भारत के जन जन में, मन मन में, क्रांतिकारियों में जोश की और नई चेतना को जन्म दिया।
1905 में हिंदू मुस्लिम एकता को भंग करने के उद्देश्य से ब्रिटिश सरकार ने बंगाल का विभाजन कर दिया। परिणाम स्वरूप न केवल बंगाल में बल्कि पूरे भारत में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध जो प्रतिक्रियाएं हो रही थी उन्होंने गति पकड़ ली। लोगों ने अपने स्तर पर अलग-अलग तरीके से अपने गुस्से को व्यक्त किया। बंगाल स्कूल के कुछ प्रतिष्ठित चित्रकार व कला प्रेमियों ने, कौन सा बंगाल स्कूल? वही बंगाल स्कूल जिसको हम पिछले दो चैप्टर से पढ़ रहे हैं। इन्होंने 1907 में Indian society of oriental art की स्थापना करी। इसके संस्थापक गगनेंद्रनाथ टैगोर थे। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य मॉडर्न रिव्यू व प्रवासी नामक पत्रिका, पत्रिकाओं में कला क्षेत्र के नए प्रतिमानों को प्रकाशित करवाना था। इस संस्था ने मुद्रण की नई तकनीक सीखने के लिए, मुद्रण होता है दोस्तों छापा कला, एक चित्र को बनाया और उससे लगभग हजार प्रतियां तैयार कर ली, ये चीज मुद्रण कहलाती है। तो कुछ जिज्ञासु कलाकारों को प्रशिक्षण हेतु इंग्लैंड व जापान भेजा गया कि वो वहाँ से मुद्रण की कला को सीख कर लाएं। छपाई की नई विधि से उन लोकप्रिय चित्रों को बेहतर ढंग से ज़्यादा संख्या में छापा जा सकता था जिनकी मांग उन दिनों की जा रही थी। तो भागिनी होता है सिस्टर, यानी कि बहन निवेदिता। ये जो निवेदिता हैं ये आ, इनको आ, हमेशा भगिनी या सिस्टर कह के संबोधित किया जाता है। नंदलाल बोस, असित कुमार हल्दर, शमनेंद्र नाथ गुप्त और लेडी हरिंगम के सहयोग से जो हमारी प्राचीन कला है, जो हमारी कलाओं की शान है, जो अजंता है, एलोरा है, बाघ की गुफा में जो चित्र बने हुए हैं, उनकी कलाकृतियों की नकल की गई, यानी उनकी प्रतिकृतियां तैयार की गईं। क्योंकि वो गुफा पर बने हुए थे, उनको जन जन तक पहुंचाना था, तो इस कारण उनको हूबहू कागज पर बनाया गया और फिर पत्रिकाओं में छापा गया। जब वो चित्र पत्रिकाओं में छपी तो यूरोप वासियों को इस भारतीय प्राचीन संग्रहों की महानता का पता चला और यूरोप में भारतीय चित्रकला व मूर्तिकला की अपनी एक विशिष्टता, अपनी एक पहचान जिसकी वो हकदार थी, स्थापित हो गई। और ये किससे हुआ? भारतीय कलाकारों के सहयोग से, उनकी मेहनत से।
भारत माता व ऊपरी हवा के सिद्ध लोग नामक चित्रों से अवनींद्रनाथ ने देशभक्ति का प्रतिमान स्थापित किया। अवनींद्रनाथ वही थे जिन्होंने बंगाल शैली की नींव रखी भारत में। उनके इन चित्रों की हर जगह प्रशंसा हुई। द्विजेंद्र लाल राय के गीत पर आधारित भारत माता का दूसरा चित्र श्री पूर्ण घोष द्वारा बनाया गया। इस चित्र में एक सुंदर तेजस्वी महिला को लाल किनारे वाली नीली रंग की साड़ी पहने हुए समुद्र के पानी से ऊपर उठते दिखाया गया है। उसने एक हाथ में पके हुए धान की बालियों को पकड़ा हुआ है। उसका सिर बर्फ से ढका हिमालय जड़ित, हिमालय हीरे जड़ित मुकुट के समान दिखाई पड़ता है। मतलब समुद्र से एक नारी आकृति उत्पन्न हो रही है, हाथ में धान की बालियां यानी कि उर्वरता का प्रतीक गेहूं पकड़े हुई है, धान सॉरी चावल की बाल पकड़े हुई है और उसके सर पर स्वयं हिमालय एक मुकुट के समान रखा हुआ है। गले में मोतियों का हार उस महिला को पहनाया गया है। भारत माता का एक और चित्र जो यथार्थ से परिपूर्ण है, अमृता शेरगिल ने बनाया था। भारत माता के इस चित्र में एक वृद्ध महिला को सफ़ेद साड़ी पहने हुए दिखाया गया है। उसने अपनी गोद में एक नन्हा नग्न बालक लिए हुए है। उनकी साड़ी फटी पुरानी है। दूसरी बालिका दूसरी बालिका को पकड़े हुए दिखाया गया है। मतलब एक बच्चा उनकी गोद में है और एक बालिका उनके पास खड़ी हुई है जिसने उनकी फटी हुई साड़ी को पकड़ा हुआ है। सभी के चेहरे पर कष्ट व वेदना है और ये सब किसके कारण हो रखा था? ब्रिटिश आक्रांताओं के कारण। और इस चित्र ने भी भारतीय कलाकारों को, भारतीय क्रांतिकारियों को नया जोश दिया आज़ादी के लिए लड़ने के लिए। 1919 में जलियांवाला बाग नरहंसार नर संहार जो हुआ, वो गगनेंद्रनाथ टैगोर ने उस पर, गगनेंद्रनाथ टैगोर अवनींद्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे, इन्होंने एक चित्र बनाया पंजाब में शांति घोषित, और इस पर इस चित्र ने अंग्रेजों के प्रति जन मन के मन में घृणा को और ज़्यादा प्रबल कर दिया। नंदलाल बोस द्वारा चित्र चित्र सती, सती की मृत्यु व अग्नि देवता जैसी कृतियों ने भारतीय पारंपरिक चित्रकला को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया था। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा सम्मेलन के लिए बनाए गए पांडाल चित्र जो कि नंदलाल बोस ने ही बनाए थे, उन्होंने उन चित्रों को भारतीय लोक कला व भारतीय जनजीवन पर आधारित बनाया, जिससे कि भारत के प्रत्येक भाग से आए प्रतिनिधि उसको देखें, उससे प्रभावित हों। इस तरह स्वतंत्रता के लिए किए जा रहे महायज्ञ में भारतीय कलाकारों ने भी अपनी तरह से आहुतियाँ दी थीं। तो दोस्तों, ये था भारतीय कलाकारों ने किस तरह सहयोग किया भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष में। आशा करती हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। बने रहें EXAMACHIEVEMENT के साथ। मैं नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर का सॉल्यूशन लेकर के जल्दी से आती हूँ।